Metro Bihar News में आपका स्वागत है। वैशाली जिले के Lalganj Hajipur मुख्य मार्ग के पोझिया में आज देर शाम दो टेम्पू की तेज रफ्तार के कारण आपस में टक्कर हो गया, जिसमें चार यात्री घायल हो गए। दो की हालत गंभीर बताया जा रहा है। घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने टेम्पू को अपने कब्जे में लेते हुए घायल यात्री को इलाज हेतु अस्पताल भेजा। आपको बता दें कि Lalganj Hajipur मार्ग पर आए दिन तेज रफ्तार का शिकार लोग होते रहते हैं। वहीं वैशाली परिवहन विभाग द्वारा वाहनों के तेज रफ्तार पर लगाम लगाने के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाया जाता है, जिस कारण आए दिन सड़क दुर्घटना होते रहता है। जबकि टोल टैक्स से बचने के लिए बालू लदा ट्रक प्रतिदिन सैकड़ों की संख्या में इसी रोड से गुजरता है, जिससे सड़क के दोनों तरफ बालू गिरा रहता है, जिस कारण वाहनों का चक्का भी स्लिप करने से दुर्घटना होते रहता है। मुजफ्फरपुर से पटना जाने के लिए Lalganj Hajipur मार्ग दूसरा मुख्य मार्ग है, फिर भी इस मार्ग में न तो कहीं स्पीड ब्रेकर है न ही ब्लैक स्पॉट। वैशाली परिवहन विभाग की इस उदासीनता का शिकार आम जनता हो रहे हैं, जबकि सरकार द्वारा प्रत्येक जिले में प्रति माह सड़क सुरक्षा का समीक्षा बैठक होता है, फिर भी हाजीपुर लालगंज मार्ग की सुरक्षा परिवहन विभाग के अधिकारियों की नज़र से ओझल है।